तो जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे होंगे, हमने अपना फ़्लिपकार्ट जो है वो ओपन कर रखा है और यहाँ पर आपको जिस भी फ़ोन्स को बाय करना है उसके लिए जो है सर्च कर लीजिएगा सर्च बार में, और या फिर आपके पास लिंक है तो उससे लिंक से क्लिक करके आ जाइएगा। और सबसे पहले हमें आपको दिखाना है कि मुझे कौन सा है लेना है फ़ोन्स। तो मुझे लेना है सैमसंग का गैलेक्सी का एम थर्टी वन एस, जिसकी प्राइस तकरीबन बीस हज़ार या फिर इक्कीस हज़ार के आसपास है। वही फ़ोन्स मुझे बाय करना है, तो यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर क्लिक किया, देखिए बहुत सारे फ़ोन्स मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, लेकिन अभी देखिए ये है, यहाँ से मुझे सैमसंग का गैलेक्सी एम थर्टी वन एस जो है देखने को लगे हैं नीचे के लिए फ़ोन। आप भी यहाँ से देख लीजिएगा, जो भी आपको फ़ोन्स पसंद आता है इसकी प्राइस के हिसाब से वो रख लीजिएगा और उस पर क्लिक कर दीजिएगा। तो इसमें एक ही फ़ोन है जो सबसे ऊपर है, बीस हज़ार आठ सौ बयालीस रुपये का। चलिए हम इसी को बाय करेंगे और देखते हैं ई एम आई का ऑप्शन इसमें अवेलेबल है या नहीं। वैसे मैंने इसको पहले ही देख रखा है, इसमें ई एम आई मिलता है और ये ई एम आई पर आपको मिल जाएगा। तो चलिए, मैंने अपना थोड़ा एड्रेस है उसे हिडन कर दिया है। सेवन डे रिप्लेसमेंट पॉलिसी है इसकी, तीन से चार दिन में जो है ये आप इसको रिटर्न कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा फ़ोन्स है और मार्केट प्राइस के हिसाब से रखे तब भी, और ब्रांड तो आप जानते ही हैं सैमसंग, अगर आप इंडिया से हैं तो सैमसंग काफ़ी अच्छी ब्रांड है। तो बाय now पर आप जैसे ही आप क्लिक करते हैं, इसमें ई एम आई का ऑप्शन आपको यहाँ देखने को नहीं मिला, तो मैंने बाय now पर क्लिक किया और बाय now पर क्लिक करने के बाद हम आगे जाते हैं। देखिए इस प्रकार से आपको कवर वगैरह दिखाई देंगे। तो आप कवर को जो है अगर परचेज़ करना चाहते हैं तो ऐड कंटिन्यू पर क्लिक कीजिएगा, वरना स्किप पर क्लिक कर दीजिएगा। तो स्किप पर क्लिक किया मैंने क्योंकि मुझे नहीं करना है कवर वगैरह बाय। तो अब देखिए यहाँ पर भी आपको ई एम आई का कोई ऑप्शन दिखाई नहीं दिया। कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए जैसे मैंने किया है, आगे बढ़ जाइएगा। और अब आपको जो पेमेंट मेथड है वो चूज़ करने के लिए मिलेगा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको UPI, wallet, credit card, net banking. आप देखिएगा आपको ई एम आई का ऑप्शन जो है इजी इंस्टॉलमेंट आपको लिखा मिल रहा होगा, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है, क्योंकि आपको फ़ोन ई एम आई पर लेना है इसीलिए, वरना आप कैश से ले रहे होते या फिर जो है कैश ऑन डिलीवरी भी है इसमें, या फिर यू पी आई से पेमेंट करके भी ले सकते थे जैसे आपको। लेकिन मुझे आपको ई एम आई से बताना है तो आप ई एम आई पर क्लिक करिएगा और कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आपने कंटिन्यू पर क्लिक किया, इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। थोड़ा वेट कीजिएगा। वेट करने के बाद ये आगे आ जाएगा। देखिए अभी ये आ चुका है। अब आपको देखना है कि आपका जो कार्ड है वो किस बैंक का है। एक चीज़ आपको ध्यान रखना होगा कि जैसे आपका फ़ोन अगर एटीएम कार्ड है तो एटीएम पर आपको नहीं मिलेगा। जो हम डेबिट कार्ड जो होता है हमारा, आपको आपके पास ईएमआई पर लेने के लिए क्रेडिट कार्ड ही होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप जो का, आपका डेबिट कार्ड होता है उससे वो काम नहीं करता है इसमें, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा।
अब देखिए यहाँ पर आपने ये देख लिया कि कितनी किस्त आपकी बनेगी और कितने दिन में ये आपको पेमेंट करना है, कितने परसेंट का इंटरेस्ट लगेगा, वो आपको सब साइड में दिखाई दे रहा है। उसके बाद कंटिन्यू करिएगा। यहाँ आपको अपने कार्ड की डिटेल डालनी है जो भी आपके पास है। तो मेरे पास फ़िलहाल कोई credit card नहीं है तो मैं आपको यहाँ नहीं दिखा रहा हूँ। बहरहाल ये मैंने आपको फुल इन्फॉर्मेशन दे दी है। जैसे ही आप कार्ड का नंबर डालते हैं और ये सारी जानकारी फिल करते हैं, कंटिन्यू कीजिएगा, आपकी फ़र्स्ट किस्त कट जाएगी और आपका फ़ोन जो है कुछ दिन के अंदर आपके पास आ जाएगा। और ये तीन से चार दिन लगते हैं इसमें वर्किंग डेज़, कोई बीच में छुट्टी ना हो तो। अगर छुट्टी लग जाती है तो बैंक में प्रोसेस करने में थोड़ा टाइम भी लगता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा।